इस दौर में लोग जरा जरा सी बात पर एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। बात इतनी बढ़ जाती है कि विवाद से शुरू हुआ मामला खून खराबे तक पहुंच जाता है। ऐसी ही एक वारदात मथुरा के शेरगढ़ के गांव पैगांव से सामने आई है, जहां बाप के खून का बदला लेने के लिए बेटे ने भरी पंचायत में युवक को मौत के घाट उतार दिया। मथुरा के शेरगढ़ के गांव पैगांव से खौफनाक मामला सामने आया है, जहां बाप के खून का बदला लेने के लिए बेटे ने भरी पंचायत में युवक को मौत के घाट उतार दिया। इस घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया। वहीं मामले में बताया गया कि मरने वाले युवक की पहचान अमोल के रूप में हुई है। जिस शख्स ने उस पर गोली चलाई थी वह पूर्व प्रधान रामवीर का बेटा है।
और थाना शेरगढ़ अंतर्गत पैगांव में कल एक हत्या हुई थी। इसमें अमोल पहलवान नाम के एक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या की गई थी। तत्काल सभी अधिकारियों द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण किया गया और इसमें जो तहरीर प्राप्त हुई उस पर अभियोग पंजीकृत किया गया। अवगत कराना चाहेंगे कि त्वरित कार्रवाई करते हुए इस पूरे घटना में शामिल पांच अभियुक्तों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है।
पैगांव के प्रधान रामवीर की हत्या उनतीस जनवरी 2022 को कर दी गई थी। उसके मर्डर का आरोप अमोल पर था। वहीं समाज की कुरीतियों को लेकर पंचायत बुलाई गई थी, जिसमें रामवीर के बेटे कृष्णा चौधरी ने भरी पंचायत में अमोल पहलवान की हत्या कर दी। 2022 में हुई रामवीर प्रधान की हत्या के बाद पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया था। वहीं अमोल को घायल अवस्था में मथुरा के सिटी हॉस्पिटल में लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
और इसमें दो असलहों की भी बरामदगी पुलिस ने की है। प्रभावी विवेचना करते हुए दोषियों के विरुद्ध कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी और माननीय न्यायालय में पैरवी करते हुए इनको सजा दिलाने के लिए प्रभावी पैरवी भी सुनिश्चित की जाएगी।
वहीं इस मामले में एसएसपी ने कहा कि घटना के पीछे पुरानी रंजिश है। 2022 में कृष्णा चौधरी के पिता रामवीर की हत्या हुई थी। हत्या का मुख्य आरोपी अमोल पहलवान था। बताया गया है कि अमोल इस मामले में जेल भी गया था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। Bureau report, Sea News Agra.